ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं Kahani Kursi ki, जिसमें अब बात करेंगे दिल्ली के दंगल की। जी हां, arvind kejriwal पूरी तरीके से चुनावी मोड में आ चुके हैं। चार सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान arvind kejriwal पहले ही कर चुके हैं और आज उन्होंने दिल्ली में अपने कैंपेन की शुरुआत भी कर दी है। इस कार्यक्रम में उनके साथ पंजाब के मुख्यमंत्री bhagwant mann भी मौजूद रहे। इस बार arvind kejriwal और उनकी पार्टी ने जो नारा दिया है वो ये, संसद में भी केजरीवाल तभी दिल्ली होगी खुशहाल। ये नारा इस बार arvind kejriwal की तरफ से दिया गया है। और आज जब मंच पर मौजूद वो कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे थे arvind kejriwal, तो उन्होंने यही बातें कही। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार हमें परेशान करती है, चूंकि सांसद हमारे नहीं हैं इसलिए हम खुलकर काम नहीं कर पाते हैं, हमारे मोहल्ला क्लिनिक की लाइट काट दी जाती है, हम कोई भी अच्छा काम करने के लिए जाते हैं तो उससे रोक दिया जाता है और बार बार हमें सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाना पड़ता है। और कई बार तो सुप्रीम कोर्ट जो फैसला देता है उसे पलटने के लिए अध्यादेश तक ये सरकार लेकर आती है। इसीलिए arvind kejriwal के हाथ मजबूत करने के लिए सातों सीटों पर गठबंधन के प्रत्याशी को इस बार दिल्ली जिताएगी। यानी आप ये समझ सकते हैं कि दिल्ली सेंटिमेंट से जोड़ने की कोशिश arvind kejriwal कर रहे हैं पूरे के पूरे चुनाव को, क्योंकि arvind kejriwal भी ये जानते हैं कि जहां चुनाव मोदी वर्सेस केजरीवाल होगा वहां केजरीवाल को भारी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए arvind kejriwal इस पूरे चुनाव को एक बार फिर दिल्ली सेंट्रिक बनाना चाहते हैं, दिल्ली के मुद्दों पर चुनाव लड़ना चाहते हैं। और ये भी माना जा रहा है, ये भी कहा जा रहा है कि arvind kejriwal को जिस तरीके से ईडी लगातार समन कर रही है, क्या arvind kejriwal ये जानते हैं कि बहुत जल्द उन्हें जेल भी जाना पड़ सकता है या उन्हें संकट का सामना करना पड़ सकता है, और इसीलिए वो बैकअप कर रहे हैं, इसीलिए वो अपनी बैकअप तैयारी कर रहे हैं। और बहुत जल्दी जल्दी देखिए, आप इंडिया अलायंस की बात करेंगे तो सबसे आगे आपको arvind kejriwal और ममता बनर्जी ही खड़ी हुई नजर आएंगी, जो इस पूरे लोकसभा चुनाव में मोदी को टक्कर देते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि अभी तक congress ने तीन सीटों पर अपने उम्मीदवारों का ऐलान नहीं किया है। arvind kejriwal जो आज कह रहे थे हर्षवर्धन जी, वो सीधा सीधा ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि पूरा का पूरा चुनाव हम दिल्ली की समस्याओं पर लड़ेंगे, हम मोदी की बात नहीं करेंगे, हम ये जरूर बताएंगे कि हमें केंद्र सरकार परेशान कैसे करती है।
देखिए, arvind kejriwal की राजनीति का तरीका बहुत स्पष्ट है और उसमें वो बहुत हद तक सफल रहे हैं। उनकी राजनीति अभी तक की, वो अपने आप को एक ऐसे विकल्प के तौर पर प्रस्तुत करते रहे हैं जो दूसरी पार्टियों से अलग है। ऐसा नहीं है कि वो अपने आप को जब भारतीय जनता पार्टी से लड़ रहे होते हैं तो congress के बराबर खड़ा करते हैं, congress के बराबर भी वो नहीं खड़ा करते। मुश्किल उनकी ये हुई कि हाल के दिनों में शराब जो घोटाला हुआ, हाल के दिनों में उनके जो मंत्री, उनके जो सांसद जो जेल चले गए, हाल के दिनों में जो उनकी पार्टी के लोग भ्रष्टाचार में पकड़े गए, दिल्ली से लेकर पंजाब तक उनके मंत्रियों के ऊपर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगे।
उनके अपने ऊपर जो सबसे ज्यादा खतरनाक था, उनके अपने ऊपर जो घर में जिसको कहते हैं ना कि अनाप शनाप खर्च करना, इतना सुविधा भोगी हो जाना, उसने थोड़ा उनकी छवि को डेंट किया है। अब 2024 का ना चुनाव उनके लिए डू और डाई वाला है कि कुछ अगर नहीं होगा तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी। जो उन्होंने विधानसभा में कहा था कि अगर 2024 का चुनाव नहीं हरा पाए सब तो हम 29 में हम हराएंगे, यानी 24 का ब्लेम वो दूसरी पार्टियों पर देंगे। इसीलिए वो दिल्ली सेंट्रिक बात कर रहे हैं। उनको यह भी पता है कि पंजाब में भारतीय जनता पार्टी उस तरह से है नहीं, अगर यहां हम लड़ाई ठीक लड़ गए तो शायद लोकसभा में एक प्रेजेंस होगी हमारी। जनप्रतिनिधि के तौर पर अभी सिर्फ एक सांसद है, कुछ हमारे सांसद होंगे, लेकिन सवाल यहां यही है कि क्या भारतीय जनता पार्टी के सामने उनकी ये वाली राजनीति भी चल पाएगी? क्योंकि जब वो दिल्ली की बात करेंगे, सात सांसदों के कवर की बात करेंगे तो उसमें से सिर्फ चार उनके पास है, नंबर एक। दूसरा ये सबको पता है सरकार अगर भारतीय जनता पार्टी की बनने जा रही है तो नरेंद्र मोदी या फिर तीन सांसद केजरीवाल के, यहां भी जाकर उनका पक्ष कमजोर हो जाता है।
आज तो वो बात सातों सांसदों की कर रहे थे, अपने अलायंस पार्टनर की भी कर रहे थे और दिल्ली वालों को यही कह रहे थे कि आप साथ हाथ दीजिए arvind kejriwal को, अगर दिल्ली की आप बेहतरी चाहते हैं, दिल्ली का अगर आप विकास चाहते हैं। राहुल जी, आज जिक्र विधानसभा चुनावों का भी किया जा रहा था, चाहे bhagwant mann हो चाहे arvind kejriwal हो, दिल्ली की जनता को, अपने कार्यकर्ताओं को याद दिलाया जा रहा था कि कैसे विधानसभा चुनाव में arvind kejriwal ने सारे समीकरणों को ध्वस्त किया, bjp को पछाड़ा, congress को पछाड़ा और नंबर वन की पार्टी बन गई, सबसे ज्यादा सीटें arvind kejriwal की पार्टी लेकर आई। ऐसा ही मैजिक वो लोकसभा चुनाव में भी चाहते हैं। क्या ये संभव हो पाएगा? सातों सीटें निकाल पाएंगे arvind kejriwal?
देखिए, जहां तक केजरीवाल ने जो कैंडिडेट्स खड़े किए हैं उनमें से एक जो है पूर्व सांसद हैं और तीन जो हैं विधायक रहे हैं लगातार, तो कैंडिडेट्स उनके ठीक हैं। लेकिन देखिए, प्रॉब्लम ये है कि ये चुनाव जो है ये प्रधानमंत्री को चुनने का चुनाव है और ऐसे में जब बात आएगी कि देश का प्रधानमंत्री कौन हो तो नरेंद्र मोदी की जो छवि है, जो उनका पूरा काम है, वो सामने आएगा और ऐसे में उनसे उस छवि के खिलाफ arvind kejriwal टिकते नहीं हैं, तो वो वहाँ पर दिक्कत जो है साफ दिखाई देती है। जहाँ तक आप देख रहे हैं कि bhagwant mann भी बार बार दिल्ली आते हैं, तो दिल्ली को लोग जो जानते हैं वो ये जानते हैं कि दिल्ली में एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन पंजाबी पॉपुलेशन है, जो कि bhagwant mann क्योंकि पंजाब के मुख्यमंत्री है तो उनसे कहीं ना कहीं वो इन्फ्लुएंस रहती है। तो ये जो स्ट्रैटेजी है वो इस कारण मुझे दिखाई देती है कि bhagwant mann जो है वो दिल्ली के फंक्शंस में उनके साथ दिखाई देते हैं। अब बात आती है arvind kejriwal पंजाब में जितने कॉन्फिडेंट हैं वो दिल्ली में उतने कॉन्फिडेंट नहीं है और उसका कारण भी मैंने आपको बताया। यही कारण है कि जो aap है वो इस बात को लेकर भी तैयार हो गई कि दिल्ली में congress के साथ कोई गठबंधन हो जाए, चार सीटें वो लें, तीन सीटें जो है congress ले। अब congress का कितना जनाधार है हम ये भी जानते हैं, लेकिन arvind kejriwal और congress मिलके एक ज़रूर एक तरह की फोर्स जो है वो दिखाई देती है, क्योंकि वोट शेयर उस तरह की बात करता है। वो वोट शेयर कितना इस बार सफल रहेगा दोनों पार्टियों के लिए, ये भी थोड़ा सा डाउट है, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि प्रधानमंत्री को चुनने की बात है, यहाँ पे कोई मुख्यमंत्री चुनने की बात नहीं है। प्रधानमंत्री अगर चुने जाएंगे तो वो सब जानते हैं कि जो मोस्ट फेवरेट मतलब व्यक्ति प्रधानमंत्री के पद के लिए देश में दिखाई देते हैं वो नरेंद्र मोदी दिखाई देते हैं।
अब देखिए, दो पार्टी तो आपस में मिल गई समीर जी, arvind kejriwal और congress का समझौता तो हो गया, चार और तीन सीट का बंटवारा भी हो गया, arvind kejriwal आगे भी निकल गए, चार उम्मीदवारों के नाम का ऐलान भी कर दिया, अपने कैंपेन भी उन्होंने आज लॉन्च कर दिया। लेकिन जिस वोटर्स के शिफ्ट होने की बात कही जाती है, क्या वो वोटर्स शिफ्ट हो पाएंगे एक दूसरे के लिए? congress का वोटर aam aadmi party के कैंडिडेट को वोट कर पाएगा और आपका वोटर congress को वोट कर पाएगा?
देखिए, मुझे लगता है यही सबसे बड़ी समस्या aam aadmi party और congress के पास रहने वाली है। दो चुनाव से 2014 और 2019 में दोनों अलग अलग चुनाव लड़े थे भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ। उसके बाद भी भारतीय जनता पार्टी ने दिल्ली के सातों के सातों सीटें जीती है। जब दो चुनाव के परिणाम arvind kejriwal ने देख लिया और जब उन्हें लगा कि तीसरे बार भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिल्ली की सातों सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतेगी, तो उन्हें लगा कि congress और आप मिलकर चुनाव लड़ेंगे तो शायद किसी सीट पर भारतीय जनता पार्टी को रोका जा सकता है। लेकिन मुझे लग रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी की लोकप्रियता और जिस तरीके से दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी का संगठन है और यह चुनाव प्रधानमंत्री मोदी की लोकप्रियता उनके नाम पर देश के प्रधानमंत्री चुनने के लिए हो रहा है, ऐसे स्थिति में केजरीवाल का वोटर congress के साथ मिल जाए और congress का वोटर केजरीवाल को वोट कर दे, दोनों मिलकर भी जो भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार को वोट मिलेंगे उसके पास नहीं पहुंच पाएंगे। भारतीय जनता पार्टी को दिल्ली की सातों सीटों पर 55% से ज्यादा वोट बैंक मिलने की पूरी संभावना जो 2019 में भी मिले थे। ऐसी स्थिति में अगर ये मिल भी जाते हैं तब भी भारतीय जनता पार्टी को कोई चुनौती नहीं है। लेकिन जमीनी स्तर पर जिस तरीके से लगातार झगड़ा रहा है aam aadmi party का और congress का, और congress के स्थानीय संगठन ने, दिल्ली के संगठन ने इस बात का पूरा विरोध किया था कि केजरीवाल के साथ हाथ नहीं मिलाना है, संदीप दीक्षित इसका, इसका मुखर विरोध करते रहे। मुझे लग रहा है कि उसके बाद congress का एक बड़ा वर्ग होगा जो aam aadmi party के साथ नहीं जाएगा और aam aadmi party जो ईमानदारी की राजनीति और कट्टर ईमानदारी की बात कर कर congress को महाभ्रष्ट बताकर दिल्ली की सत्ता पर काबिज हुई थी, अब ऐसी स्थिति में क्या arvind kejriwal यह कहेंगे कि जिस aap पार्टी ने congress को कट्टर बेईमान कहा था उसके लिए भी वोट मांगने जाएंगे? मुझे लग रहा है दिल्ली की जनता इस बात को जानती है और दिल्ली में arvind kejriwal का कार्यकाल जो रहा है पिछले दो बार से, वो दिल्ली की जनता देख रही है। भले ही केजरीवाल ये नारा दे दे कि दिल्ली संसद में केजरीवाल तभी दिल्ली होगी खुशहाल, तो पंजाब इसका उदाहरण है। पंजाब में तो 117 में से 92 सीटें मिल गई है। क्या arvind kejriwal और bhagwant mann पंजाब को खुशहाल कर सके? पंजाब तो खुशहाल हुआ नहीं, दिल्ली की जनता ने भी केजरीवाल की खुशहाली देखी है कि किस तरीके से उन्होंने अपना भव्य महल बना लिया है और कितना पैसा अपने सुख सुविधाओं पर खर्च किया है। दिल्ली की जनता सब जानती है। सातों सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतेगी, भले ही केजरीवाल और congress मिलकर चुनाव लड़ ले, सातों सीटें तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी दिल्ली में जीतने जा रही है।
देखिए, इंटरेस्टिंग तो यह है कि जो नेता सबसे ज्यादा arvind kejriwal पर हमला बोला करते थे गठबंधन होने के बाद भी, चाहे अलका लांबा की बात कर लीजिए, संदीप दीक्षित की बात कर लीजिए, इन तमाम नेताओं के नाम उम्मीदवारों की लिस्ट में चल रहे हैं। इनमें से किसी एक नाम को, किसी दो नाम पर फाइनल हो सकते हैं, जो तीन सीट अभी बाकी रह गई हैं congress की। अब वो जब कार्यकर्ताओं के बीच में जाएंगे, वोटर्स के बीच में जाएंगे, तो क्या मैसेज लेकर जाएंगे, देखना दिलचस्प होगा। लेकिन फिलहाल arvind kejriwal की राजनीति को समझें हम हर्षवर्धन जी, तो वो देखिए विक्टिम कार्ड तो प्ले करते हैं। वो ये बताते हैं कि पूरी की पूरी जो मोदी सरकार है वो arvind kejriwal के पीछे पड़ गई है और arvind kejriwal को परेशान करना चाहती है। ईडी की तलवार उन पर लटक रही है, उनका क्या होगा आने वाले दिनों में शायद arvind kejriwal भी नहीं जानते। क्या ये एक वजह है जिसके लिए arvind kejriwal ज्यादा एग्रेसिव नजर आते हैं, अभी से अपनी पार्टी की पूरी तैयारी कर लेना चाहते हैं कि कुछ हो भी गया अगर ऊंच नीच तो कम से कम लोकसभा चुनाव में अच्छे से उनकी पार्टी परफॉर्म कर पाए?
नहीं, देखिए, अरविंद जी के सामने संकट बड़ा है और अगर आप ध्यान से देखें तो उनकी पूरी राजनीति जिस तरह से चलती रही है, उस राजनीति में arvind kejriwal को दिल्ली की जनता ने क्यों दिया वोट? उसको लगा कि ठीक है, congress पार्टी इतने समय तक सत्ता में रही है, उसके बाद एक विकल्प दिख रहा है जिसको, जिसको कहते हैं ना कि Politics में एक फ्रेश एयर की तरह arvind kejriwal दिख रहे थे। लेकिन उसके बाद क्या हुआ? जो arvind kejriwal कहते थे बच्चों की शपथ लेता हूं नहीं जाऊंगा congress के साथ, चले गए। जो arvind kejriwal कहते थे घर, गाड़ी, बंगला, सुरक्षा नहीं लूंगा, ले लिया। जो arvind kejriwal जितनी चीजों पर उंगली उठाया करते थे वो सब उंगलियां उनकी तरफ अब आने लगी। और अभी जो आप सबसे ज्यादा जो चुनौती है अरविंद जी के सामने, जब लोकसभा का चुनाव होगा, जो कहा करते थे ऊपर वाली दिल्ली में नरेंद्र मोदी, नीचे वाली में केजरीवाल, जो बार बार वो कहा करते थे, अब जब उनका वो वाला मतदाता जिसको हम कहते हैं कि एक लेयर है दिल्ली में जो नरेंद्र मोदी और केजरीवाल दोनों की है, वो वाला मतदाता congress के साथ जाने से उनके साथ से खिसक सकता है। congress के पास तो वैसे भी बहुत कुछ देने के लिए नहीं रहेगा, क्योंकि ये जिस तरह का चुनाव होगा उसमें एक तरह से कहें कि जहां भी चुनाव वो एंटी मोदी वोट जाएगा, एक साथ पहले भी जा रहा होगा, तो वो तो अरविंद जी को मिलता। लेकिन जो arvind kejriwal के पास एक वोट था, एक वोट है, क्या वो भ्रष्टाचार के आरोप लगने से और सीधे नरेंद्र मोदी के ऊपर हमलावर होने से क्या वो वोट कट सकता है? मुझे लगता है वो ज्यादा बड़ी चुनौती है, उससे निपटने का प्रयास भर कर रहे हैं। और अभी तो आप देखिए, अगर उनके खिलाफ मामले हैं, अदालत ये कह रही है, तो आप ये थोड़ी ना कह सकते हैं कि नहीं हम चूंकि विपक्ष में है इसलिए हमें किया जा रहा है। आप मुख्यमंत्री के तौर पर एक सरकार में जो, जो भी अच्छा बुरा होगा उसके जिम्मेदार हैं और वो जिम्मेदारी आपको लेनी पड़ेगी। अभी 16 मार्च को या उसके आसपास किसी भी वक्त अगर अदालत ने कह दिया तो गिरफ्तारी की तरफ मामला बढ़ जाएगा।